हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में बिहार डी.एल.एड के लिए महत्वपूर्ण जीके जीएस का अध्ययन करने वाले हैं, जो परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इससे पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो बताइएगा दोस्तों, सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश और सबसे कम सिक्किम है। सेकंड प्रश्न, भारत में किस राज्य का उच्चतम लिंगानुपात है? तो केरल का उच्चतम लिंगानुपात है और भारत का सबसे कम लिंगानुपात हरियाणा का है। थर्ड प्रश्न, भारत के किस राज्य में जीरो से छः वर्ष के लिए शिशु लिंगानुपात सबसे अधिक किसका है? तो किसका है दोस्तों बताइएगा। तो ये सबसे अधिक शिशु लिंगानुपात अरुणाचल प्रदेश का है। किसका है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश का। जबकि सबसे कम शिशु लिंगानुपात हरियाणा का है। चौथा प्रश्न, भारत के किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व बिहार का है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है। पांचवा प्रश्न, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक साक्षरता दर है? तो सर्वाधिक साक्षरता दर केरल का है और सबसे कम साक्षरता दर बिहार का है। छठा प्रश्न, भारत के किस राज्य में पुरुषों की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक साक्षरता दर पुरुषों की केरल में है और सबसे कम पुरुषों की साक्षरता दर बिहार में है। सबसे कम कहाँ है पुरुषों की साक्षरता दर? बिहार में है। सातवां प्रश्न, भारत के किस राज्य में महिलाओं की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो महिलाओं की साक्षरता दर केरल का है और सबसे कम महिलाओं की साक्षरता दर राजस्थान का है। सबसे अधिक केरल का है और सबसे कम राजस्थान का है। आठवां प्रश्न, पुरुष और महिला साक्षरता में सबसे बड़ा अंतर वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे बड़ा अंतर वाला राज्य राजस्थान है।
नौवां प्रश्न, बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो इस सत्याग्रह का नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया था। पटेल को भारत के लौह पुरुष के नाम से भी जानते हैं। दसवां प्रश्न, बिरसा मुंडा किस क्षेत्र से संबंधित है? तो बिरसा मुंडा रांची के झारखंड से संबंधित है। ग्यारह नंबर, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सा अनु कौन सा अनुसूची जोड़ी गई है? तो तिहत्तरवें में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई है। ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय हैं और बारहवीं अनुसूची में अठारह विषय हैं। ग्यारहवीं अनुसूची नगर पंचायत से संबंधित है, जबकि बारहवीं अनुसूची नगर पालिका से संबंधित है। बारह नंबर प्रश्न, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद छिहत्तर महान्यायवादी से संबंधित है। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और अनुच्छेद तिरसठ उपराष्ट्रपति से संबंधित है। तेरह नंबर, निम्नलिखित ग्रहों में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है? तो सौंदर्य का देवता शुक्र ग्रह को कहते हैं। शुक्र ग्रह सूर्य का दूसरा ग्रह है। शुक्र ग्रह को सौरमंडल का सबसे चमकीला गर्म ग्रह और पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहा जाता है। सभी ग्रहों में बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है और बुध सबसे छोटा ग्रह है। चौदह नंबर, निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व सबसे अधिक है? तो पृथ्वी ग्रह का घनत्व सबसे अधिक है। पंद्रह नंबर, पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। किस सिद्धांत पर? आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। सोलह नंबर, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो टीबिया नामक हड्डी पैर में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? पैर में। सत्रह नंबर, द्रवचालित ब्रेक किसके नियम पर कार्य करता है? तो द्रवचालित ब्रेक पास्कल के नियम पर कार्य करता है। द्रवचालित ब्रेक को हाइड्रोलिक ब्रेक भी कहते हैं। अठारह नंबर, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त गैस कौन सा है? तो कैंसर के उपचार के लिए रेडॉन प्रयुक्त गैस है। परमाणु संख्या छियासी होती है।
लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में टायलिन एंजाइम पाया जाता है। बीसवां प्रश्न, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो 20 दांत दो बार विकसित होते हैं। 21 नंबर, मानव शरीर में लाल रक्तकण का निर्माण कहाँ होता है? तो लाल रक्तकण का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है और शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है। अग्नाशय से इंसुलिन का स्राव होता है। 22 नंबर, मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? तो रुधिर कार्य का प्लीहा बैंक के रूप में कार्य करता है। 23 नंबर, कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? तो कोशिका का ऊर्जा गृह माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। 24 नंबर, पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होती है? तो कॉफी बीजों से प्राप्त की जाती है। 25 नंबर, भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन दिन पर मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद द्वारा रचित पुस्तकें कर्मयोग, राजयोग और वेदांत शास्त्र की रचना की है। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस और भारतीय राष्ट्रीय प्रत्ययन दिवस के रूप में मनाते हैं, जबकि 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाते हैं। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, इसी दिन महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे और इसी के याद में 9 जनवरी को प्रवासी दिवस के रूप में मनाते हैं। 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाते हैं। कौन सा मनाते हैं? विश्व ब्रेल दिवस। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।